हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज आप सभी के लिए Ntpc mock test number two लाए हैं, जिसमें टोटल 40 एमसीक्यू हैं। इस 40 एमसीक्यू में Gk, gs और जनरल अवेयरनेस के साथ साथ कंप्यूटर के भी क्वेश्चन लिए गए हैं। दोस्तों, ये जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं, जो वर्तमान में एनटीपीसी का एग्ज़ाम चल रहा है उस पर आधारित ये 40 एमसीक्यू लिए गए हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तल लेंस की फोकस दूरी 0.2 मीटर है, इसकी क्षमता क्या होगी? तो उत्तल लेंस की जो क्षमता होती है F equal to one upon D, one upon zero point two, जिसका हम भाग देते हैं तो फाइव मिलता है। तो इसका राइट आंसर फाइव डायोप्टर होगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। दोस्तों, उत्तल लेंस की जो क्षमता होती है उसकी जो मात्रक होती है डायोप्टर, इसको भी आप याद रखिएगा। और इसके साथ आप याद रखिएगा कि उत्तल लेंस की जो क्षमता होती है पॉजिटिव होती है और इसके साथ में अवतल लेंस की जो क्षमता होती है उसकी निगेटिव होती है। इन सब प्रश्नों को आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि वेरी वेरी important प्रश्न है दोस्तों कि धूप के चश्मे की क्षमता क्या होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा जीरो डायोप्टर। धूप के चश्मे की जो क्षमता होती है जीरो डायोप्टर होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा, दूरबीन का आविष्कार गैलीलियो ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों, इन सब प्रश्नों का आप याद रखिएगा कि ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो ल्यूमेन ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। दोस्तों, इसके साथ में आप याद रखिएगा ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडला होता है। दोस्तों, इसमें जितने प्रश्न लिए गए हैं सिलेक्टेड क्वेश्चन लिए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि वेरी वेरी important प्रश्न है कि मायोपिया से क्या तात्पर्य है? तो मायोपिया से क्या तात्पर्य है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा, निकट दृष्टि दोष। तो दोस्तों, निकट दृष्टि दोष के बात बारे में आप याद रखिएगा निकट दृष्टि दोष में व्यक्ति को नज़दीक की वस्तु तो स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। दोस्तों, इस दोष को दूर करने के लिए हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। आपका next question very very important प्रश्न है दोस्तों, ये एग्जाम में कई बार रिपीटेड हो चुके हैं कि हाइपरमेट्रोपिया का क्या अर्थ है? हाइड्रो हाइपरमेट्रोपिया का अर्थ दूरदृष्टि दोष से है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। दोस्तों, दूरदृष्टि दोष के बारे में आप याद रखिएगा कि दूरदृष्टि दोष में व्यक्ति को तो दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन नज़दीक की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है, इसको आप साथ में याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके कारण आकाश नीला नीला दिखाई देता है? इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा, प्रकिरण। प्रकिरण के कारण आकाश नीला दिखाई देता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी तारे की रंग से पता चलता है, तो किसी तारे के रंग से हमें ताप का पता चलता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सीमेंट का मुख्य संगठक है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा, चूना पत्थर। चूना पत्थर सीमेंट का मुख्य संगठक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है। तो जो मानव शरीर है उसमें विटामिन ए यकृत में भंडारित होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा, जो वेरी वेरी important प्रश्न है दोस्तों। दोस्तों इसमें जितने भी प्रश्न लिए गए हैं, वर्तमान में जो एग्जाम चल रहा है उस पर आधारित सभी क्वेश्चन लिए गए हैं। टू जी स्पेक्ट्रम में अक्षर जी किस शब्द के लिए प्रयुक्त होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर, तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा, जनरेशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पी आई एल का अर्थ है, ये भी आर आर बी में कई बार रिपीटेड हो चुके हैं क्वेश्चन क्वेश्चन इन सभी प्रश्नों को याद रखिएगा। पी आई एल का अर्थ होता है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी वेरी वेरी important प्रश्न है दोस्तों, ये एग्जाम में रिपीटेड हो रहे हैं। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो हाइड्रोजन बम जो होता है अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया पर कार्य करता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु शक्ति संयंत्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो परमाणु शक्ति संयंत्र विखंडन अभिक्रिया पर कार्य करता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीलिया किसके संक्रमण के कारण होती है?
तो जो पीलिया है वो किसके संक्रमण के कारण होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा यकृत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मंत्री मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री करते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। दोस्तों जो वर्तमान में एग्जाम हो रहे हैं उसमें संविधान संविधान, ज्योग्राफी, पॉलिटी सभी से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का जो जनरल गवर्नर था लॉर्ड कैनिंग था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा स्थित है। इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा ग्वालियर। ग्वालियर में तानसेन का मकबरा स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विषाणु क्या है? तो विषाणु एक अकोशिकीय है। इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में कौन सा प्रसिद्ध युद्ध हुआ है? तो पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में तालीकोटा का युद्ध हुआ है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। दोस्तों जितने भी युद्ध हुए हैं उन सभी युद्ध को आप याद करके जाइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यपाल का कार्यकाल कितने वर्ष को होता है? तो राज्यपाल का जो कार्यकाल है पाँच वर्षों के लिए होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा जो राष्ट्रपति होते हैं, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री, लोकसभा के अध्यक्ष, इन सभी का जो कार्यकाल होता है सभी का पाँच वर्ष होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो वेरी वेरी important प्रश्न है दोस्तों कि भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो भाखड़ा नांगल जो परियोजना है सतलज नदी पर स्थित है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग है। कंप्यूटर का जो सबसे महत्वपूर्ण भाग है सीपीयू है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु क्रमांक 20 वाले परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। तो परमाणु क्रमांक 20 वाले परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बताइए दोस्तों। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा।
दो आठ आठ दो होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आदर्श गैस की ऊर्जा निर्भर करती है। तो आदर्श गैस की जो ऊर्जा होती है वो मोल की संख्या पर निर्भर करती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी वेरी वेरी important प्रश्न है दोस्तों, ये भी एग्जाम में कई बार रिपीटेड हो चुके हैं कि रोहतांग सुरंग जो हिमाचल प्रदेश में है का नया नाम क्या रखा गया है। तो जो रोहतांग सुरंग है उसका नाम बदलकर अटल सुरंग कर दिया गया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन होता है। तो ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा, पक्षी का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीनामाता रोग का कारण है। जो मीनामाता रोग है उसका कारण पारा है, पारा के कारण मीनामाता रोग होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड केयर ऐप किस सरकार ने जारी किया है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो कोविड केयर ऐप अरुणाचल प्रदेश ने जारी किया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धारा की इकाई क्या है? तो जो धारा की इकाई होती है एम्पियर होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। दोस्तों जो न्यूटन लिखा है वो बल का मात्रक है, केल्विन तापमान का मात्रक है और कंडेला जो है ज्योति तीव्रता का मात्रक है। इन सब भी प्रश्नों का आप याद रखिएगा साथ में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। तो जो एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा, स्कैनर। जबकि प्रिंटर, सीपीयू, मॉनिटर ये सब आउटपुट डिवाइस है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे हल्की धातु है। सबसे हल्की धातु बताइए दोस्तों। इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा, लिथियम। लिथियम जो है सबसे हल्की धातु है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर दोस्तों बताइए आप। पेनिसिलिन की जो खोज है फ्लेमिंग ने किया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा, फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ है? जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है सऊदी अरब में आयोजित आयोजित हुआ है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि पास्कल इकाई है, जो कि वेरी वेरी important question है दोस्तों। तो पास्कल की इकाई दाब की इकाई है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा, जो दाब की इकाई है पास्कल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना कौन किए थे? तो आर्य समाज की जो स्थापना है दयानंद सरस्वती ने किया है। इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज दोस्तों ये जो प्रश्न है आपको एग्जाम में कई बार रिपीटेड हो चुके हैं कि न्यूट्रॉन की खोज किसने की है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा, चैडविक ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायु से हल्की गैस है, तो वायु से हल्की गैस कौन सी है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा, अमोनिया। अमोनिया जो है वायु से हल्की है। इन सब प्रश्नों का आप याद रखिएगा दोस्तों। कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? इस प्रश्न का राइट आंसर बताइए दोस्तों कि कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है। इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की जो नृत्य शैली कुचिपुड़ी है। दोस्तों यहाँ पे आपके 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आप कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि आप 40 क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक्स।